नमस्कार दोस्तों, van daroga मुख्य परीक्षा 2022 में हम लोग आठवें चैप्टर को देख रहे थे। फर्स्ट पार्ट में आधा चैप्टर समाप्त कर दिए थे, आज सेकेंड पार्ट में हम लोग बचे हुए आधे चैप्टर को समाप्त करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए देखते हैं आधे चैप्टर में कौन-कौन से वो पॉइंट है जो एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। छठा हेडिंग है उत्तर प्रदेश वृक्ष संरक्षण अधिनियम 1976 के प्रावधान। इसमें क है किसी वन भूमि का गैर वानिकी प्रयोग करने की प्रक्रिया। वन संरक्षण अधिनियम 1980 में यह व्यवस्था है कि किसी भी वन भूमि का गैर वानिकी उपयोग तब तक नहीं किया जा सकता जब तक कि भारत सरकार की इस हेतु पूर्व अनुमति प्राप्त न कर ली गई हो। इसके लिए संबंधित प्रभागी वनाधिकारी के माध्यम से समस्त औपचारिकताएं पूर्ण करके नोडल अधिकारी वन भूमि हस्तांतरण को देहरादून को भेजी जाएगी। ख है वन या वन भूमि पर पेड़ों को काटने के लिए अनुमति प्राप्त करना और उसकी प्रक्रिया। वन संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत जनसाधारण को वन या वन भूमि में स्थित वृक्षों को काटने के लिए सक्षम अधिकारी की अनुमति प्राप्त करनी आवश्यक है। इसके लिए प्रार्थना पत्र दिया जाना होगा। ग है किन पेड़ों को काटने के लिए अनुज्ञा आवश्यक नहीं है। इसमें उक्त अधिनियम के प्रावधानों के अंतर्गत जनसाधारण को वन या वन भूमि में स्थित वृक्षों के काटने हेतु निम्न व्यवस्था लागू है। ऐसी सत्ताईस प्रजातियों जिनको काटने के लिए किसी अनुमति की आवश्यकता नहीं है वे निम्न प्रकार हैं। तो दिए गए नीचे वो है अगस्त, अरु, उत्तीस, कैजुरीना, जंगल जलेबी, पॉपुलर, फारस, बैकन, बबूल, बिलायती बबूल, यूकेलिप्टस, रोबिनिया, बाटल, विलो, शिरीष, सुबसुल, अयार, कटबेर, खड़िक, जामुन, जमोया, ढाक, पलास, मलबरी, बेर, भीमल, बकुला, मेहला, मेवाली, सहजन एवं सहतूत। घ है किन किन प्रजातियों के पेड़ों के काटने पर प्रतिबंध है। तो विशेष परिस्थितियों को छोड़कर निम्न बारह वृक्ष प्रजातियों को काटने पर प्रतिबंध है। वो है अखरोट, चीड़, चमखड़िक, जमनोई, नीम, खरसू, मोरू, महुआ, साल, पीपल, बरगद, देवदार और आम, देसी तुकमी, कमली। आगे है अंग वनों के समीप रहने वाले ग्रामवासियों को वन बंदोबस्त के अंतर्गत अधिकार क्या है। तो देखेंगे पर्वतीय क्षेत्र के वनों के समीप रहने वाले ग्रामवासियों को वन बंदोबस्त के समय से ही वनों में इमारती लकड़ी, कृषि यंत्रों हेतु लकड़ी, चराई, साख कर्तन व खदान के हक हकूक स्वीकृत किए गए हैं। संबंधित प्रकाशित गजट में प्रत्येक प्रकार के हक हकूक की स्वीकृत की गई मात्रा दी गई है। हक हकूक वितरण के संबंध में माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेशानुसार प्रत्येक वर्ष अधिकतम बत्तीस हजार घन मीटर वनोपज का उपयोग किया जा सकता है। इमारती लकड़ी व कृषि पट्टों हेतु स्वीकृत लकड़ी तीन वर्ष तक जमा रह सकती है। स्वीकृत हक हकूक की लकड़ी की प्राप्ति ग्राम प्रधान द्वारा संबंधित प्रभागीय वनाधिकारी से संपर्क कर की जाएगी तथा ग्राम सभा की वितरण समिति के माध्यम से वितरित की जाएगी। नेक्स्ट चौ हेडिंग है वन्य जीवों से जान माल की हानि की दशा की क्षतिपूर्ति। इसमें हम लोग देखेंगे शासनादेश संख्या तेईस चौरासी बटे चौदह चार छियानवे आठ सौ छत्तीस बटे बानवे दिनांक छः बारह उन्नीस सौ छियानवे में वन पशुओं द्वारा मारे या घायल व्यक्तियों को या वासियों को तथा वन्य पशुओं द्वारा पालतू पशुओं को मारे जाने पर एवं जंगली हाथियों द्वारा ग्रामवासियों के मकान व फसल की छत की दशा में अनुग्रह आर्थिक सहायता प्रदान करने की व्यवस्था है। आगे है पालतू पशु के मारे जाने पर दे अनुग्रह आर्थिक सहायता। इसमें जंगली शेर व गुलबदार द्वारा ग्रामवासियों के पालतू पशुओं के मारे जाने की दशा में उनके मालिकों को दे आर्थिक अनुग्रह सहायता। कितना कितना है देखिए, गाय घोड़ा खच्चर या ऊँट है तो उसके लिए कितना है बारह सौ रुपये। बैल है तीन वर्ष या अधिक है तो उसका तेईस सौ रुपये। वहीं पे भैंस है तीस वर्ष या तीन वर्ष या अधिक तो उनका है पच्चीस सौ रुपये। गाय का बछड़ा बछिया तथा भैंस का पड़वा पड़िया, ठीक है, इसमें दो वर्ष से ऊपर तथा तीन वर्ष से कम आयु के हैं तो एक हज़ार, एक वर्ष से कम आयु के हैं तो पाँच सौ, और अगर पांचवा है गधा तो उसके लिए पाँच सौ है। छठे पे है बकरी भेड़ जिसकी आयु एक वर्ष या उससे अधिक, एक वर्ष से कम आयु के लिए कुछ अनुमान्य नहीं होगा, एक सौ पचास रुपये। उक्त अनुग्रह सहायता निम्नलिखित शर्तों के अंतर्गत अनुमन्य होगी। किसी राष्ट्रीय उद्यान अथवा वन्य जीव विहार में उपरोक्त पालतू पशुओं के जंगली शेर गुलदार द्वारा मारे जाने की दशा में अनुग्रह आर्थिक सहायता तभी देय होंगे जब प्रश्नगत पालतू पशुओं को प्रवेश की अनुज्ञा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के प्रावधानों के अनुसार सक्षम अधिकारी द्वारा दी गई हो। छठा है नीलगाय द्वारा कृषि फसलों को क्षति पहुंचाने पर उन्हें नष्ट करना। प्रदेश में नील गायों द्वारा फसल नष्ट करने पर उन्हें मारने मरवाने के लिए शासन द्वारा संबंधित जिलाधिकारी को अनुज्ञा देने हेतु प्राधिकृत अधिकारी घोषित किया गया है। वन मिनट।
वन विभाग एवं वन विकास निगम में कार्यरत दैनिक श्रमिकों की सामूहिक बीमा वन विभाग एवं वन विकास निगम द्वारा अपने कार्यरत दैनिक श्रमिकों के कार्य के लिए कार्य के दौरान मृत्यु एवं अपंगता के लिए सामूहिक बीमा योजना लागू की गई है। वन विभाग द्वारा मृत्यु की दशा में चालीस हज़ार एवं अपंगता की दशा में साढ़े बारह हज़ार की क्षति पूर्ति का प्रावधान किया गया है। वन विकास निगम द्वारा मृत्यु एवं अपंग होने की दशा में क्रमशः दस हज़ार एवं पाँच हज़ार की क्षतिपूर्ति का प्रावधान किया गया है। अग्रिम जानकारी निकटवर्ती प्रभागी वनाधिकारी, प्रभागी लौंगिक प्रबंधक वन विकास निगम से प्राप्त की जा सकती है। जो है वन विकास निगम से लकड़ी कैसे क्रय की जा सकती है? तो पहला है इसमें विक्रय केंद्र। वन विभाग निगम द्वारा विभिन्न कस्बों शहरों के निवासियों को उचित दरों पर इमारती लकड़ी एवं जलौनी जलौनी लकड़ी की आपूर्ति हेतु विक्रय केंद्र खोले गए हैं, जिनकी जानकारी संबंधित प्रभागी लौंगिक प्रबंधक से प्राप्त की जा सकती है। सेकंड है भवन निर्माण हेतु प्रकाष्ठ। जन सामान्य की मांग की पूर्ति हेतु भवन निर्माण के लिए एक बार में तीन घन मीटर की सीमा तक इमारती लकड़ी दिए जाने की व्यवस्था है। फुटकर बिक्री की आपूर्ति दर आधार मूल्य का 120 प्रतिशत निर्धारित है तथा देय कर अतिरिक्त होगा। तीसरा है जालौनी लकड़ी। वर्तमान में प्रत्येक व्यक्ति को डेढ़ सौ रुपये प्रति कुंतल की दर से तीन कुंतल जलौनी लकड़ी डिपो पर आपूर्ति की जाती है। चौथा है सौदा सौदा हेतु जालौनी लकड़ी। उत्तराखंड में विभिन्न स्थानों पर शमशान घाटों में सौदा हेतु डिपो खोले गए हैं, जहां 150 रुपये प्रति कुंतल की दर से जालौनी लकड़ी प्राप्त की जा सकती है। आगे है वन सॉरी अन्य वनोपज की आपूर्ति। स्थानीय नागरिकों को निम्न वन उपज निर्धारित दरों पर दी जाती है। तो यहाँ पे है अगर बांस है तो तीन कोड़ी, तारबाड़ के खंभे हैं तो 200 नग, फर्रा है तो तीन घन मीटर और बुरादरा है तो वो दो कुंतल। अब झ है वन्य जीवों से जान माल हानि की दशा में आर्थिक अनुग्रह सहायता राशि की दरों का वितरण। इसमें पहला है वन पशुओं द्वारा मारे गए व्यक्तियों के वारिसों को अनुग्रह आर्थिक सहायता जंगली शेर, तेंदुआ, भालू, लकड़बग्घा, भेड़िया, हाथी, मगर एवं घड़ियाल द्वारा व्यक्ति की मृत्यु या घायल होने पर दे आर्थिक सहायता। वहीं पे देखेंगे वयस्क मृत्यु की व्यक्ति के वयस्क व्यक्ति की मृत्यु होने पर पचास हज़ार, अवयस्क व्यक्ति की मृत्यु होने पर पच्चीस हज़ार, पूर्ण रूप से अपंग विकलांग होने पर पचास हज़ार, आंशिक रूप से अपंग होने पर दस हज़ार और गंभीर रूप से घायल होने पर पाँच हज़ार रुपये का प्रावधान है। उक्त अनुग्रह सहायता की धनराशि का भुगतान निम्नलिखित प्रतिबंधों के अंतर्गत किया जाएगा। इसमें पहला है, वन विभाग के उप वन संरक्षक अथवा उच्चतर स्तर के अधिकारी संबंधित व्यक्ति के उक्त वन्य पशुओं द्वारा मारे जाने, अपंग, घायल कर दिए जाने की पुष्टि एवं राजकीय चिकित्सक द्वारा इस संबंध में प्रमाण पत्र दिया जाए। दूसरा है, संबंधित प्रभागी वनाधिकारी उप वन संरक्षक को अधिकार होगा कि ये किसी व्यक्ति की मृत्यु उपरोक्त वन पशुओं के द्वारा होने पर अंत्येष्टि आदि क्रिया के लिए वह उसके परिवार स्वजन को तीन हजार की धनराशि का भुगतान तत्काल करेंगे, जो बाद में स्वीकृत अनुग्रह सहायता से काट ली जाएगी। आगे है, अनुग्रह सहायता की धनराशि स्वीकृत करने हेतु अंतिम जांच रिपोर्ट मुख्य वन संरक्षक वन्य जीव को प्रस्तुत की जाएगी, जो ऐसे मामलों में निर्णय लेने हेतु एक अधिकारी होंगे। अनुग्रह राशि का भुगतान करने से पूर्व मृतक मृतक पूर्णतः अपंग होने वाले व्यक्तियों के संबंध में राजस्व विभाग के समक्ष अधिकारी का प्रमाण पत्र प्राप्त कर लिया जाएगा। अब देखते हैं हम लोग प्रमुख आंदोलन। प्रमुख आंदोलन में पहला है बिश्नोई आंदोलन। बिश्नोई भारत का एक धार्मिक संप्रदाय है जिसके अनुयायी राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश आदि प्रदेशों में पाए जाते हैं। श्री गुरु जम्भेश्वर को बिश्नोई पंथ का संस्थापक माना जाता है, जिन्हें जम्भोजी के नाम से भी जाना जाता है। इस संप्रदाय के संस्थापक ने अपने अनुयायियों के लिए उनतीस नियम दिए गए थे। बिश्नोई दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, बीस और नौ, अर्थात जो उनतीस नियमों का पालन करता है। इन्हीं उनतीस नियमों अर्थात बीस और नौ के कारण ही इस संप्रदाय का नाम बिश्नोई पड़ा। यह प्रकृति पूजकों का अहिंसात्मक समुदाय है। यह आंदोलन वनों की कटाई के खिलाफ सत्रहवीं शताब्दी सत्रह सौ ईस्वी के आसपास ऋषि सोमजी द्वारा शुरू किया गया था। उसके बाद अमृता देवी ने आंदोलन को आगे बढ़ाया। विरोध में बिश्नोई समुदाय के तीन सौ तिरसठ लोग मारे गए थे। जब इस क्षेत्र के राजा को विरोध और हत्या का पता चला तो वह गांव गए और माफी मांगी तथा क्षेत्र को संरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया। उल्लेखनीय है कि यह कानून आज भी मौजूद है। दूसरा आंदोलन है अप्पिको आंदोलन।
इसमें देखेंगे यह आंदोलन भी चिपको आंदोलन की तरह पर्यावरण संरक्षण के लिए चलाया गया एक क्रांतिकारी आंदोलन था, या फिर दूसरे शब्दों में कहे तो उत्तर का चिपको आंदोलन दक्षिण में अप्पिको आंदोलन के रूप में उभर कर सामने आया था। यह आंदोलन अगस्त उन्नीस सौ तिरासी में कर्नाटक के उत्तर कन्नड़ क्षेत्र में शुरू हुआ था। यह आंदोलन वनों की सुरक्षा के लिए कर्नाटक में पांडुरंग हेगड़े के नेतृत्व में शुरू हुआ था। तो ये आप लोग अप्पिको पूछेगा, अप्पिको आंदोलन से कौन संबंधित था, तो आप बताओगे पांडुरंग हेगड़े, हेगड़े, ठीक है। अब देखते हैं तीसरा जो आंदोलन है वो जंगल बचाओ आंदोलन। इसमें इस आंदोलन की शुरुआत 1980 में बिहार से हुई थी। बाद में यह आंदोलन झारखंड और उड़ीसा तक फैल गया। 1980 में सरकार ने बिहार के जंगलों को मूल्यवान सागौन के पेड़ों के जंगल में बदलने की योजना पेश की और इस योजना के विरुद्ध बिहार के सभी आदिवासी कबीले एकजुट हुए और उन्होंने अपने जंगलों को बचाने के लिए एक आंदोलन चलाया। इसे जंगल बचाओ आंदोलन का नाम दिया गया था। कई पर्यावरणविद इस आंदोलन को राजनीतिक लालच का खेल और लोकलुभावनवाद कहते हैं। अब आ गया आंदोलन वो साइलेंट घाटी आंदोलन। इसमें केरल की शांत घाटी नवासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है, जो अपनी घनी जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है। 1980 में यहाँ कुंतीपुंज नदी पर एक परियोजना के अंतर्गत 200 मेगावाट बिजली निर्माण हेतु बांध का प्रस्ताव रखा गया था। केरल सरकार इस परियोजना के लिए बहुत इच्छुक थी, लेकिन इस परियोजना के विरोध में वैज्ञानिकों, पर्यावरण कार्यकर्ताओं तथा क्षेत्रीय लोगों के स्वर गूंजने लगे। इनका मानना था कि इससे क्षेत्र के कई विशेष फूलों, पौधों तथा लुप्त होने वाली प्रजातियों को खतरा है। इसके अलावा यह पश्चिमी घाट के कई सदियों पुरानी संतुलित परिस्थिति को भारी हानि पहुँच सकता है। दबाव में राज्य सरकार को उन्नीस सौ पचासी में इसे राष्ट्रीय आरक्षित वन घोषित करना पड़ा। अब पांचवा आंदोलन है टिहरी बांध विरोधी आंदोलन। इसमें देखेंगे टिहरी बांध उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में भागीरथी और भिलंगना नदी पर बनने वाला एशिया का सबसे बड़ा तथा विश्व का पांचवा सर्वाधिक ऊंचा अनुमानित ऊंचाई जो है 260 मीटर बाघ सॉरी बांध है। इसके निर्माण की स्वीकृति उन्नीस सौ बहत्तर में योजना आयोग ने दी थी। ऐसा अनुमान है कि टिहरी जल विद्युत परिसर के पूर्ण होने पर यहाँ से प्रतिवर्ष 620 करोड़ यूनिट बिजली का उत्पादन होगा, जो दिल्ली तथा उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्रों के लोगों को बिजली और पेयजल की सुविधा उपलब्ध कराएगा। आगे है, इस परियोजना का सुंदरलाल बहुगुणा तथा अनेक पर्या पर्यावरणविदों ने कई आधारों पर विरोध किया। Indian National Trust for Art and Culture Heritage द्वारा टिहरी बांध के मूल्यांकन की रिपोर्ट के अनुसार यह बांध टिहरी कस्बे और उसके आसपास के तेईस गांवों को पूर्ण रूप से तथा बहत्तर अन्य गांवों को आंशिक रूप से जलमग्न कर देगा।
जिससे पिचासी हज़ार छः सौ लोग विस्थापित हो जाएँगे। छठा आंदोलन है नर्मदा बचाओ आंदोलन। इसमें यह आंदोलन भारत में चल रहे पर्यावरण आंदोलनों की परिपक्वता का उदाहरण है। इससे पहले, इसने पहली बार पर्यावरण तथा विकास के संदर्भ को राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा का विषय बनाया, जिसमें न केवल विस्थापित लोगों बल्कि वैज्ञानिकों, गैर सरकारी संगठनों तथा आम जनता की भी भागीदारी रही। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बाँध परियोजना का उद्घाटन उन्नीस सौ इकसठ में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था, लेकिन तीन राज्यों गुजरात, मध्य प्रदेश और राजस्थान के मध्य एक उपयुक्त जल वितरण नीति का पर कोई सहमति नहीं बन पाई। उन्नीस सौ उनहत्तर में सरकार ने नर्मदा जल विवाद न्यायाधिकरण का गठन किया ताकि जल संबंधी विवाद का हल करके परियोजना का कार्य शुरू किया जा सके। पर्यावरणविदों और स्थानीय लोगों ने उन्नीस सौ पिचासी में हाइड्रो बिजली के उत्पादन के लिए नर्मदा पर बांधों के निर्माण के खिलाफ विरोध शुरू कर दिया था, जिसे नर्मदा बचाओ आंदोलन के नाम से जाना जाता था। मेघा, मेधा पाटकर इस आंदोलन की नेता रही हैं, जिन्हें अरुंधति राय, बाबा आमटे और अनिल पटेल का समर्थन मिला। अब नेक्स्ट आंदोलन है वो चिपको आंदोलन। यह आंदोलन 26 मार्च 1974 को उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल गढ़वाल जनपद में ग्रामीणों और महिलाओं द्वारा चलाया गया है। इस आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य व्यवसाय हेतु वनों की कटाई को रोकना था। टिहरी गढ़वाल का नवजीवन आश्रम इस आंदोलन का प्रमुख केंद्र था। वर्तमान में चिपको आंदोलन की शुरुआत 26 मार्च 1974 को उत्तराखंड के रैणी गाँव के जंगल के लगभग 2500 पेड़ों की कटाई की नीलामी थी। गौरा देवी और अन्य 21 महिलाओं ने नीलामी का विरोध किया और सफलता अर्जित की। आगे इस आंदोलन के जनक सुंदर सॉरी सुंदरलाल बहुगुणा, गौरा देवी, चंडी प्रसाद भट्ट तथा अन्य कार्यकर्ताओं में मुख्यतः ग्रामीण महिलाएँ थीं। भारत सरकार ने अमृता देवी के नाम पर अमृता देवी बिश्नोई वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार प्रारंभ किया। चिपको आंदोलन के तहत तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने 1980 में उत्तर प्रदेश के हिमालयी वनों में वृक्षों की कटाई पर पंद्रह वर्षों के लिए रोक लगा दी थी। चिपको आंदोलन उत्तर में हिमाचल प्रदेश, दक्षिण में कर्नाटक, पश्चिम में राजस्थान, पूर्व में बिहार और मध्य भारत में विंध्य तक फैला है। इस आंदोलन के तहत भोजन, चारा, ईंधन, रेशे और उर्वरक इक्यावन की वरीयता दी गई, दी है। इस आंदोलन का नारा पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है। अब है अन्य प्रमुख आंदोलन। इसमें पहला है नवधान्य आंदोलन। यह आंदोलन उन्नीस सौ बयासी में वंदना शिवा द्वारा जैव विविधता संरक्षण एवं जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए किया गया। दूसरा हेडिंग है बलिया पाल आंदोलन, यह आंदोलन भारत के पूर्वी तट बंगाल की खाड़ी के पास उड़ीसा के बालासोर जनपद के बलियापाल एवं भोगराय गांव में भारत सरकार द्वारा मिलिट्री स्टेशन बनाए जाने से पैंतालीस हजार लोगों के विस्थापित होने की समस्या से संबंधित है। इन क्षेत्रों में रॉकेट एवं मिसाइल की टेस्टिंग से भूमि की उर्वरता खत्म हो सकती है। तीसरा है गंगा बचाओ आंदोलन। यह एक अहिंसात्मक आंदोलन है जो गंगा को स्वच्छ बनाने के लिए चलाया गया है। गंगा बचाओ आंदोलन को गंगा सेवा अभियान पुणे स्थित राष्ट्रीय महिला संगठन एवं अन्य संगठनों द्वारा व्यापक समर्थन प्राप्त हुआ। चौथा जो आंदोलन है वो है मैती आंदोलन। इस आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में उत्तराखंड के चमोली जनपद में कल्याण सिंह रावत द्वारा प्रारंभ किया गया था। शादी विवाह के अवसर पर दूल्हे के जूता की चोरी के रस्म में नेग की परंपरा को समाप्त करते हुए दूल्हे द्वारा लड़की के मायके मैती में एक पेड़ लगाने की रस्म ने आंदोलन का रूप ले लिया। अब देखते हैं इस चैप्टर पर आधारित बनने वाले बहुविकल्पी प्रश्न। पहला है, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। स्पष्टीकरण है इसका, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 9 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को लागू किया गया। इस अधिनियम के अंतर्गत कुल छाछठ धाराएं हैं जिन्हें सात अध्याय एवं छह अनुसूचियों में विभक्त किया गया है। यह अधिनियम वन्य जीवों की अवैध तस्करी एवं शिकार से रक्षा एवं संरक्षण के संदर्भ में भारत सरकार के प्रयासों का उल्लेख करता है। सेकंड है, भारत में वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो 1980 में किया गया, ये ऑप्शन। अब स्पष्टीकरण है, वन संरक्षण अधिनियम भारतीय संसद द्वारा 27 दिसंबर 1980 को अधिनियमित किया गया, जबकि इसे लागू होने की तिथि 25 अक्टूबर 1980 है। थर्ड है आपका, इसमें सूचित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित करना है। तो देखते हैं, इसमें हम देख रहे हैं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जो है वो आपका आ जाएगा बहत्तर, प्रोजेक्ट टाइगर जो है उन्नीस सौ तिहत्तर, जैव विविधता अधिनियम 2002 और हाथी प्रोजेक्ट उन्नीस सौ बानवे। तो इस तरह से हम देख रहे हैं तो बन के आ रहा है चार तीन दो एक। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा, चार तीन दो एक, डी वाला ऑप्शन इसका सही होगा। ठीक, आ, इसका जो स्पष्टीकरण है उसको देख लीजिए, वही है सब जो ऊपर बात हुई है। आगे है, चिपको आंदोलन मूल्य रूप से किसके विरुद्ध था? तो वन कटाई के विरुद्ध था। तो जो इसका ऑप्शन सही होगा वो बी होगा। अब देखते हैं स्पष्टीकरण इसका। चिपको आंदोलन मूल रूप से वनों की कटाई के विरुद्ध था। चिपको आंदोलन के प्रेरणा चंडी प्रसाद भट्ट थे। वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में वनों की कटाई के विरोध स्वरूप चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई। इस आंदोलन के सह कार्यकर्ता सुंदरलाल बहुगुणा ने भी इस आंदोलन को महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ठीक, आगे क्वेश्चन है, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान स्थापित है कहाँ है? देहरादून में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अब देखते हैं स्पष्टीकरण। <coughs> सॉरी, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना उत्तराखंड के देहरादून जिले में सन 1906 में की गई थी। यह इस प्रकार का सबसे पुराना संस्थान है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इसे विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा डीम्ड विश्वविद्यालय घोषित कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2016 में कार्यान्वित नवीन राष्ट्रीय वन सूची डिजाइन के अंतर्गत वन सूची समीक्षा का समय घटाकर किया गया है, तो पाँच वर्ष कर दिया गया है। स्पष्टीकरण में देखेंगे, वर्ष 2016 में कार्यान्वित नवीन राष्ट्रीय वन सूची डिजाइन के अंतर्गत वन सूची समीक्षा का 20 वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया है। सातवां क्वेश्चन है, अपना वन अपना धन योजना किस राज्य द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो हिमाचल प्रदेश। डी ऑप्शन इसका सही होगा। स्पष्टीकरण देखेंगे तो दिया है, अपना वन अपना धन योजना हिमाचल प्रदेश के राज्य द्वारा प्रारंभ किया गया या की गई है। इसका उद्देश्य राज्य में वनारोपण की गतिविधियों को बढ़ाने से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पगमार्क तकनीक का प्रयोग निम्न प्रयोग किया जाता है, तो विभिन्न वन्य जंतुओं की जनसंख्या के आकलन के लिए किया जाता है, तो इसका जो ऑप्शन ए होगा वही सही होगा। स्पष्टीकरण देख लीजिए, विभिन्न वन्य जंतुओं की जनसंख्या के आकलन के लिए पगमार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है। इस तकनीक में पशुओं के पद चिन्हों के संख्या के आधार पर विभिन्न वन्य जंतुओं की जनसंख्या का आकलन किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, मुख्यमंत्री जन वन योजना भारत के लिए राज्य में सर्वप्रथम प्रारंभ की गई थी, तो कब वहाँ की गई थी? वो झारखंड में की गई थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। ठीक है, इसका स्पष्टीकरण जब हम देखेंगे तो सर्वप्रथम झारखंड राज्य में पर्यावरण संतुलन बनाए रखने के लिए मुख्यमंत्री जन वन योजना को 15 नवंबर 2015 को लागू किया गया था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र अवस्थित है, तो कहाँ अवस्थित है? झांसी में। इसका ए ऑप्शन सही होगा। स्पष्टीकरण जब देखेंगे तो इसमें है, राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र की स्थापना वर्ष 1988 में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की एक इकाई के रूप में हुई थी। यह केंद्र उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में झांसी रेलवे स्टेशन से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ग्यारहवां है, स्वतंत्र भारत की प्रथम राष्ट्रीय वन नीति तैयार की गई थी, तो उन्नीस सौ बावन में की गई थी।
स्पष्टीकरण देख लिए, स्वतंत्र भारत की प्रथम राष्ट्रीय वन नीति 12 मई उन्नीस सौ बानवे को तैयार की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है तो वो उपयुक्त सभी को, यानी जितने भी ऊपर दिए गए हैं, वन एवं वन्य जीव अधिकारियों को, वन्य संरक्षकों को, शैक्षिक एवं शोध संस्थाओं को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका, यहाँ पे देख लिया स्पष्टीकरण भी। वन जीवों के क्षेत्र में किए गए विशिष्ट कार्यों के लिए शैक्षिक एवं शोध संस्थानों, वन एवं वन्य जीव अधिकारियों तथा वन्य जीव संरक्षकों आदि को पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट है, विश्व के लगभग कितने प्रतिशत वन्य जीव भारत में पाए जाते हैं? तो सात प्रतिशत पाए जाते हैं। स्पष्टीकरण में भी यही बात कही गई है, विश्व के कुल जंतु प्रजातियों की संख्या का सेवन पॉइंट टू एट प्रतिशत भाग भारत में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा वन का संदर्भ नहीं है? तो वो आपका बी है, राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, अब देखते हैं इसका स्पष्टीकरण क्या दिया है। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार वनों को निम्न रूप में या रूप से वर्गीकृत किया जाता है, तो वो है संरक्षित वन, राष्ट्रीय वन, ग्राम वन और वृक्ष भूमि। राष्ट्रीय उद्यान नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृता देवी स्मृति पुरस्कार जिसके लिए दिया जाता है वो है वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए। बी ऑप्शन इसका सही होगा। स्पष्टीकरण देखेंगे, अमृता देवी बिश्नोई स्मृति पुरस्कार वन एवं वन्य जीवों के संरक्षण में अभूतपूर्व योगदान के लिए राजस्थान सरकार के वन विभाग द्वारा प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India state of forest report 2021 के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग वनाच्छादित है? तो इक्कीस दशमलव सात एक, सी ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट है, सॉरी स्पष्टीकरण देख लीजिए, India state of forest report 2021 के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत क्षेत्र वनाच्छादित है, जबकि I S F R report 2019 में देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत क्षेत्र वनाच्छादित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वन नीति में भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितने प्रतिशत भाग को वन रखने का लक्ष्य है? तो वह वन बटे थर्ड यानी तैंतीस प्रतिशत। बी ऑप्शन इसका सही होगा। देखते हैं इस पे आधारित जो स्पष्टीकरण है वो, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कुल क्षेत्रफल के कम से कम एक बटे तीन अर्थात तैंतीस प्रतिशत भूभाग पर वन होने आवश्यक है, जिससे कि प्राकृतिक संतुलन बना रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वन्य जीव दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है तो तीन मार्च को मनाया जाता है। और स्पष्टीकरण में देखेंगे, विश्व वन्य जीव दिवस प्रतिवर्ष तीन मार्च को मनाया जाता है। इसकी घोषणा 20 दिसंबर 2013 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के अड़सठवें वार्षिक सम्मेलन के दौरान या सत्र के दौरान की गई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल एवं भारत में वन जीवन संरक्षण प्रयास के रूप में सेव नामक एक नया संगठन प्रारंभ किया गया। सेव का उद्देश्य करना है टाइगर का संरक्षण करना है टाइगर का, तो इसका जो ए ऑप्शन होगा वो सही होगा। अब देखते हैं स्पष्टीकरण। नेपाल एवं भारत में वन जीव संरक्षण के रूप में सेव नामक एक नया संगठन प्रारंभ किया गया है, जिसके निर्माण का मुख्य उद्देश्य टाइगर का संरक्षण करने से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले पर्यावास अधिकार प्राप्त करने वाली जनजाति है बैगा। ठीक, अब स्पष्टीकरण देखेंगे, भारत में सर्वप्रथम पर्यावास अधिकार बैगा जनजाति को चाहे द्वारा प्राप्त किया गया। नेक्स्ट है, सूची को क्या करना, मिलाना है, किस किस राज्य से है, तो इसमें देखते हैं सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाएंगे। तो जब मिलाएंगे तो यहाँ पे देखिए साइलेंट वैली मूवमेंट है तो वो केरल से संबंधित है। चिपको आंदोलन जो हुआ था वो उत्तराखंड से है। एपिको आंदोलन जो होगा वो कर्नाटक से संबंधित था, कर्नाटक राज्य में चलाया गया था। और जंगल बचाओ मूवमेंट झारखंड में। तो इस तरह से हम देख रहे हैं तो आपका जो ऑप्शन बन के आ रहा है वो सी ए, ठीक है, सी ए, और देखिए यहाँ पे पहले का C A B, C A B देखते हैं किसमें है, सी ए बी डी, यानी ए ऑप्शन इसका जो होगा वो सही होगा। ठीक, अब देख लेते हैं इसका स्पष्टीकरण जो दिया है यहाँ पे देख लीजिएगा। एपिको आंदोलन कर्नाटक, जंगल बचाओ मूवमेंट झारखंड, चिपको आंदोलन उत्तराखंड और साइलेंट वैली मूवमेंट केरल। आगे क्वेश्चन है, भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक मैंग्रोव आच्छादित राज्य संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है? तो आप लोग को हम लोग बताए थे सबसे पहले पश्चिम बंगाल, उसके बाद गुजरात है, यानी इस तरह से देख रहे हैं तो जो सी ऑप्शन होगा वो सही होगा। ठीक है, अब देखते हैं इसका स्पष्टीकरण। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि में मैंग्रोव कवर के मामले में शीर्ष राज्यों में क्रमशः पश्चिम बंगाल, गुजरात, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, आंध्र प्रदेश राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक वनावरण वाले राज्य क्रमशः हैं, तो कौन से हैं? वो आपका हो जाएगा डी, मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, डी ऑप्शन।
अब यहाँ पे आप लोग देख लीजिए इसका स्पष्टीकरण। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक वनावरण वाले राज्य क्रमशः मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा है। ठीक, ये हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट जो है वो भी सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है, तो यहाँ पे भी ये रिपीट हो एक तरह से समझो है। यहाँ पे प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है वो आपका कब हो जाएगा, उन्नीस सौ बानवे में। ठीक, प्रोजेक्ट गिर शेर होगा, इसमें जो जो आएगा उसको हम लोग देखते चलेंगे। ठीक है, प्रोजेक्ट गिर शेर जो होगा वो उन्नीस सौ तिहत्तर और प्रोजेक्ट राइनो जो है 1970 और प्रोजेक्ट हंगुल जो है वो आपका उन्नीस सौ सतासी। तो इस तरह से देखेंगे दो एक तीन चार, देखते हैं कौन सा है, दो एक तीन चार, यानी ये ऑप्शन इसका जो होगा वो सही होगा। स्पष्टीकरण भी आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे दिया है प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे, प्रोजेक्ट गिर शेर उन्नीस सौ तिहत्तर, प्रोजेक्ट राइनो उन्नीस सौ सत्तर और प्रोजेक्ट हंगुल उन्नीस सौ सतासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन महोत्सव का आयोजन प्रत्येक वर्ष किया जाता है, तो कब किया जाता है, एक से सात जुलाई के बीच में। ठीक, स्पष्टीकरण देखेंगे, वन महोत्सव का आयोजन प्रत्येक वर्ष एक से सात जुलाई के बीच किया जाता है। इस महोत्सव का मुख्य उद्देश्य वनारोपण को बढ़ावा देने के साथ साथ सार्वजनिक जगहों पर वृक्षारोपण करने से है। ये रहा इस चैप्टर का वह विकल्पी प्रश्नों में सबसे अंतिम प्रश्न। आशा करते हैं कि आपको ये सारे चैप्टर से संबंधित प्रश्न पसंद आए होंगे। पसंद आए होंगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।